नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, संविधान की इस सीरीज़ में हम संविधान के सारे अनुच्छेद बहुत डीपली स्टडी कर रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसके पहले के वीडियोस में अनुच्छेद 24 तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। आज के इस वीडियो में हम लोग धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 25, 26, 27 और 28 पढ़ेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हिस्ट्री की एक सीरीज़ मेरी नई प्लेलिस्ट में स्टार्ट हो गई है, तो अगर आपको समय मिले तो आप उस सीरीज़ को भी देख लीजिए, क्योंकि हिस्ट्री की उस सीरीज़ में मैंने पूरी संपूर्ण हिस्ट्री एकदम शॉर्टकट नोट्स में कैसे याद करना है वो बना रखी है। चलिए आगे शुरू करते हैं धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, तो इसमें क्या है, अनुच्छेद 25 है। अनुच्छेद 25 धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, ये देखिए, ये अनुच्छेद 25 थोड़ा सा आ, समझने वाला है कि लिखा क्या है संविधान में। लिखा है अंतःकरण की ओर धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता है। दोस्तों, थोड़ी सी हिंदी थोड़ी सी टफ है, तो मैं आपको एक एक वर्ड आसानी से समझाता हूँ। देखिए, जैसे अंतःकरण, अंतःकरण का क्या मतलब है, जैसे मेरा और मेरे ईश्वर का, व्यक्ति का ईश्वर, ईश्वर के सभी रूपों के साथ संबंध अपने आधार पर बनाएगा। मतलब आपका कॉन्साइंस क्या कहता है कि जो हमारा संविधान कहता है, आपका कॉन्साइंस ईश्वर को किस रूप में मानता है, उसकी आपको आज़ादी होगी। आप इस ईश्वर को किसी भी रूप में मान सकते हैं, आप मूर्ति के रूप में भी मान सकते हैं। हमारा संविधान हर तरीके से आप ईश्वर को अल्लाह के रूप में मान सकते हैं, भगवान के रूप में मान सकते हैं, जीसस के रूप में मान सकते हैं, जिस भी रूप में आप मानना चाहें आप, मगर ये मेरा प्लस भगवान का रिश्ता है। तो हमारा संविधान कहता है आप किसी भी तरीके से अंतःकरण में अपने ईश्वर को मान सकते हैं। तो ये तो हो गया अंतःकरण। आगे लिखा है अंतःकरण की ओर धर्म को अबाध रूप से मानने। मानने का क्या मतलब है, आप अपने आत्मविश्वास से अपनी आस्था व धर्म के बिना किसी भय के घोषणा कर सकते हैं। मतलब आप कहीं पर भी बिना भय के बोल सकते हैं कि आप इस धर्म से रिलेटेड हैं। ठीक है, तो मतलब अगर आप हिंदू हैं तो कह सकते हैं मैं हिंदू हूँ, अगर आप मुस्लिम हैं तो कह सकते हैं मुस्लिम हैं। हमारा जो संविधान है वो किसी भी धर्म को नहीं मानता है और सभी धर्मों का सम्मान करता है। ठीक है, तीसरा है आचरण। आचरण का क्या मतलब है, आप अपने धर्म के हिसाब से पूजा प्रार्थना कर्मकांड को अंजाम देने की आपको स्वतंत्रता है। आप किसी भी तरीके से पूजा या प्रार्थना कर सकते हो, उसके लिए आपको कोई मना नहीं करेगा कि आप मंदिर नहीं जा सकते, आप मस्जिद नहीं जा सकते। आप किसी भी धर्म को अपना सकते हो और कहीं भी जा सकते हो। और लास्ट है धर्म आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता। आप अपने धर्म का प्रचार कर सकते हो, धर्म के सिद्धांतों का प्रचार कर सकते हो, ठीक है, मगर ये जो इसमें लास्ट के तीन पॉइंट हैं, मानना, आचरण करना व प्रचार करना, इसमें बस एक क्लॉज है कि सदाचार नैतिकता पर आँच नहीं आनी चाहिए, पहली बात। दूसरा, लॉ एंड ऑर्डर की समस्या नहीं होनी चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें नहीं हो रही हैं तो आप स्वतंत्र हैं अपने इस देश में किसी भी धर्म को मानने, जानने, आचरण करने, प्रचार करने व अंतःकरण से अपनाने के लिए। ठीक है, इसकी कुछ सीमाएँ हैं। जैसे इसी में पच्चीस एक एक परंतुक है, उसमें क्या है, कानून व्यवस्था, सदाचार और सार्वजनिक स्वास्थ्य के आधार पर अनुच्छेद 25 को आवश्यकता के अनुसार पर बैन किया जा सकता है। हाँ, अगर कहीं पर कानून व्यवस्था या सदाचार पर प्रॉब्लम आ रही है या कुछ ऐसा हो रहा है धर्म के में जिसमें कि सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रभावित हो रहा है, तो इसके अनुसार अनुच्छेद 25 को बैन किया जा सकता है। दूसरा जो इसमें इम्पॉर्टेंट टॉपिक बनता है वो है धर्मांतरण का मुद्दा। अब धर्मांतरण, इशू ऑफ रिलीजन चेंज, ये क्या है? ये ये है कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने घोषित किया है कि धर्मांतरण करवाना का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। कोई भी व्यक्ति किसी का भी धर्मांतरण नहीं करवा सकता, लेकिन कोई भी व्यक्ति स्वेच्छा से धर्मांतरित होने का अधिकार है, रखता है। कोई भी व्यक्ति अपना धर्म बदल सकता है इस देश में। बस क्यों, कब नहीं बदल सकता है, इसको धर्म को बदलना उसकी आस्था पर डिपेंड करता है। वो कोई भी धर्म यूज़ कर सकता है, बट छल, बल या लोभ के आधार पर धर्मांतरण अवैध होगा। धर्मांतरण छल, बल या लोभ के आधार पर नहीं होना चाहिए। हर व्यक्ति को आज़ादी है, वो किसी भी धर्म को चुने, किसी भी धर्म का पालन करे। ठीक है, इसके अलावा अनुच्छेद 25 में एक और स्पष्टीकरण है कि सिखों को पंच कक्के रखने का अधिकार है। पंच कक्का, कक्के क्या होते हैं? पाँच का होते हैं। जैसे सिखों को ये अधिकार है, जैसे केश, कंघा, कड़ा, कच्छा और कृपाण, ये सिखों को रखने का अधिकार है। ठीक है, अब इसके बाद आता है अनुच्छेद 26। अनुच्छेद 26 क्या है? धर्म का, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता। आप कोई भी धार्मिक कार्य करा सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति को अपने धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का अधिकार होगा और धार्मिक संस्थाओं की स्थापना का अधिकार होगा। उच्चतम न्यायालय ने धर्म, धार्मिक संप्रदाय की तीन शर्तें बताई हैं, जिसमें पहला क्या है? आस्था का केंद्र। आस्था का केंद्र क्या है? देखिए लिखा हुआ आस्था का केंद्र नीचे की तरफ देखिए। आस्था का केंद्र से मतलब है कि ये व्यक्तियों का समूह होना चाहिए जो लोगों की आस्था का केंद्र हो, तभी आप एक धार्मिक संप्रदाय बना सकते हैं। दूसरा, ये एक सामान्य संगठन होना चाहिए। सामान्य का मतलब किसी प्रकार की गलत गतिविधियों से लैस नहीं होना चाहिए। तीसरा है कि इसका कोई विशिष्ट नाम होना चाहिए, जैसे, जैसे मान लीजिए रामकृष्ण मठ है या आनंद मार्ग है या बाकी और भी धर्म है, ठीक है। चल अचल संपत्ति का अधिकार है, होगा इनके पास और कानून के अनुसार प्रशासित होंगे ये सारी जो धार्मिक संपदाएँ हैं वो। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है अनुच्छेद 27। ऐसा कोई कर नहीं लिया जा सकता जिसमें प्राप्त होने वाली आय किसी धर्म विशेष की उन्नति में खर्च होती हो। कोई भी कर नहीं लगाया जा सकता धर्म धर्म से रिलेटेड। और सही बात भी है कि धर्म, धार्मिक की जो भी चीज़ें हैं वो कर से मुक्त हैं, बट कभी-कभी विशेष सुविधाओं के लिए शुल्क लिया जाता है। जैसे कि आपको आ, कोई बहुत बड़ा सरकारी हॉल चाहिए प्रचार प्रसार करने के लिए, तो उसके लिए एक सरकारी शुल्क लिया जाता है, ठीक। तो ये है आपका अनुच्छेद 27। अनुच्छेद 28 क्या है? अनुच्छेद 28 से सरकारी शिक्षण संस्थानों में धार्मिक शिक्षा का निषेध होगा। अब मतलब अगर कोई भी संस्था है जो सरकार द्वारा वित्त पोषित फाइनेंशियली सपोर्ट की गई है, तो उसमें धार्मिक शिक्षा देना अवैध है। जैसे मान लीजिए अगर 100% किसी किसी सरकारी संस्थाओं को आ, दिया गया है वित्त पोषण 100%, तो वहाँ पे धार्मिक शिक्षा पढ़ाना भी अवैध है और धार्मिक शिक्षा के लिए बाध्य करना भी अवैध है। इसमें क्या, अगर मान लीजिए किसी को 100% तो नहीं दिया गया, प्राइवेट है, आर्थिक सहायता दी गई है सरकार के द्वारा, तो वहाँ पर पढ़ाना तो आप पढ़ा सकते हो धर्म के बारे में, मगर बच्चों को बाध्य नहीं कर सकते। तीसरा क्लास आता है मान्यता। मान्यता का क्या मतलब है? सरकार ने किसी भी तरीके की मान्यता दे रखी है आपकी संस्था को, तो आप वहाँ पे भी धार्मिक शिक्षा दे तो सकते हो, बट बाध्य नहीं कर सकते हो, वो बच्चे का अधिकार है कि वो किसमें पढ़े। चौथा अन्य, अन्य में आप पढ़ा भी सकते हो और बात भी कर सकते हो। अन्य का क्या मतलब है? वे शिक्षण संस्थाएँ जिन्हें सरकार से किसी भी प्रकार का वित्त पोषण नहीं मिल रहा है, वो धार्मिक शिक्षा को पढ़ा भी सकते हैं और बाध्य भी कर सकते हैं। जैसे आपके मदरसे हो गए, या जैसे आपके हिंदुओं के या सिखों के जो गुरुद्वारे हैं, वहाँ पर जो धर्म की शिक्षा दी जाती है, वहाँ पे बच्चों को बाध्य किया जाता है। तो इसमें बाध्य करना गलत नहीं है। जैसे अगर कोई मदरसा है और कोई बच्चा वहाँ पर अपने धर्म को सीखना चाहता है, तो वहाँ वही लोग जाएंगे जिन्हें उस धर्म को सीखना होगा, तो ये भी सही है। तो जहाँ पर भी आपके पेरेंट्स, पेरेंट्स चाहेंगे तो पेरेंट्स के हिसाब से बच्चे जाएंगे, ठीक है। तो ये भी एक अनुच्छेद है। तो यही चार अनुच्छेद आज धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हमने पूरे वीडियो में कवर कर लिए हैं। ऐसा करिए आप इनका स्नैपशॉट ले लीजिए, सत्ताईस अट्ठाईस का ये स्नैपशॉट है, और ये लीजिए पच्चीस और छब्बीस का ये स्नैपशॉट ले लीजिए, ठीक है। और आज के, आज मैंने आपको धार्मिक स्वतंत्रता पूरा बता, बता दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि और भी क्या-क्या चीज़ें हैं, जैसे शिक्षा और संस्कृति से संबंधित अधिकार देखेंगे और भी चीज़ें आगे देखेंगे। और दोस्तों मैं आप सबका धन्यवाद देना चाहता हूं कि मेरे सब्सक्राइबर बहुत बढ़ गए हैं, सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। साथ ही साथ मैं, मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि अब पंद्रह मिनट से ज़्यादा के वीडियोज़ भी मैं बना ले रहा हूँ। एक छोटी सी उसमें चेंजेस थे यूट्यूब के चैनल पे, वो बन गए हैं। तो अगली बार हो सकता है आपको थोड़े बड़े वीडियो मिले। इसी तरीके से मेरे चैनल को आप देखते रहिए। आप सबके समर्थन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।